बिग बॉस में खुद को भोली भाली गाउं की लड़की बताने वाली शिवानी कुमारी एक नहीं बलकि दो दो लड़कों को डेट कर रही है क्या शिवानी की कहानी भी अर्मान मलिक के जैसी है बस फर्क सिर्फ इतना है कि शिवानी ने दोनों लड़कों से शादी नहीं की है नहीं बाबा नहीं ये तमाम दावे हम नहीं कर रहे बलकि ये किये हैं खुद को शिवानी का एक्स बॉइफरिंड बताने वाले अमित मिश्रा ने अमित मिश्रा ने कहा कि मेरी और शिवानी की बात तक हो चुकी है हम दो महीने पहले एक दूसरे से अलग इसलिए हुए थे हम दोनों ने ये तै किया था कि हम दोनों ही जिन्दगी में कुछ कर ले उसके बाद सीधे शादी करेंगे यूट्यूबर अमित मिश्रा ने कहा कि तीन साल पहले मैंने और शिवानी ने कंटेंट बनाना शुरू किया था मैंने और शिवानी ने साथ में वीडियोस भी डाली थी उसके बाद ये वाइरल हो गई अब ये बिग बॉस में गई है और बिग बॉस में जाकर ये कहती है कि इसका कोई बॉइफरेंड नहीं है पहले मुझे लगा था कि गेम होगा लेकिन इसने अभी तक ये नहीं माना है कि ये किसी के साथ रिलेशन्शिप में थी अमित मिश्रा ने कहा ये मेरे घर आई थी इसने मेरे पापा से बात की शादी तक की बात फिक्स हो गई लेकिन अब इसके बिग बॉस में जाने की बात वो लड़का जो इसका मैनेजर है जिसका नाम अभी शेक है वो मुझे हाम करने की कोशिश कर रहा है यूट्यूबर अमित मिश्रा ने कहा कि लोग कह रहे हैं कि अभी शेक इसका बॉइफरिंड है और दिलीट करने के लिए मुझे अभी शेक हाम करने की कोशिश कर रहा है वो मेरे चैनल पर स्ट्राइक डाल रहा है, मेरे चैनल को बंद करवाना चाहता है अभिशेक और शिवानी के बीच क्या है इन सब का जवाब शिवानी को मुझे देना ही होगा शिवानी को बताना होगा कि वो हमारे रिष्टे से इंकार क्यों कर रही है अमित मिश्रा ने कहा कि अब पानी सिर से उपर चला गया है उधर शिवानी बॉइफ्रिंड होने की बात ही नहीं मान रही और इधर अभी शेक मुझे परिशान कर रहा है वेल ये समित मिश्रा ने खुद खुलासा किया कि एक साथ डपल डेटिंग कर रही थी शिवानी अब इसका पूरा सच क्या है ये तो शिवानी के बाहर आने के बाद ही पता चलेगा पाइनल काट नेउस चेस